भारत के पूर्वोत्तर का राज्य है मिजोरम, सुंदर पहाड़ी इलाका। भारत के मॉडल राज्यों में से एक, साक्षरता में केरल के बाद दूसरे नंबर पर और पर कैपिटा जीडीपी के मामले में उत्तर प्रदेश से दो गुना। सीमाएँ बांग्लादेश और म्यांमार से लगती हैं। उन्नीस सौ बहत्तर तक ये असम का हिस्सा हुआ करता था। उसके बाद इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। राज्य का दर्जा मिला उन्नीस सौ सतासी में। लेकिन मिजोरम के राज्य बनने की कहानी इतनी सिंपल नहीं है। उत्तर पूर्व के बाकी राज्यों की तरह ही मिजोरम का भी एक जटिल इतिहास रहा है। साल उन्नीस सौ सत्तावन तक स्थितियां साधारण थी, तब इसे लुशाई हिल्स कहा जाता था। फिर उन्नीस सौ अट्ठावन में कुछ ऐसा हुआ जिसने सब कुछ बदल कर रख दिया। उस साल जंगल में फूल उगे और फूलों ने तीस साल तक कांटों का रास्ता तैयार कर दिया। कैसे जंगल उगे, कुछ फूलों ने लुशाई के पहाड़ों में विद्रोह खड़ा कर दिया। क्यों Indira Gandhi को भारत की जमीन पर बमबारी का आदेश देना पड़ा, कैसे मिजोरम शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुए और कैसे बना मिजोरम एक अलग राज्य, जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्ते, मेरा नाम है Astha और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज तीस जून है और आज की तारीख का संबंध है मिजोरम शांति समझौते से। कहानी की शुरुआत होती है साल उन्नीस सौ सत्तावन से। उस साल लुशाई के जंगलों में फूल खिले, लेकिन ये बसंत के आगमन का संकेत नहीं था। जल्द ही लुशाई की पहाड़ियों में तबाही आने वाली थी। महाभारत का एक प्रसंग है। पांडवों के वनवास के दौरान जयद्रथ की नजर जंगल में अकेली पांचाली पर पड़ती है और वो उसे अगवा कर लेता है। जयद्रथ पांचाली को अपने रथ में ले जा रहा है। पांचाली बार-बार उसे छोड़ देने का आग्रह करती है, लेकिन जयद्रथ नहीं मानता। तब पांचाली उसे श्राप देती है कि जयद्रथ का सर्वनाश वैसे ही होगा जैसे बांस पर फूल आने पर जंगल नष्ट हो जाते हैं। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में सालों से ये मान्यता चली आई है कि जब भी बांस पर फूल उगेगा, चूहे आकर सारी फसल को बर्बाद कर देंगे। इसका कोई वैज्ञानिक आधार तो नहीं, लेकिन बात सच है। बांस चालीस से पैंतालीस सालों में एक बार फूलता है, लेकिन जैसे ही एक प्रजाति के बांस पर फूल आता है, सभी प्रजाति के बांस में फूल उगने लगते हैं। यानी एक दूसरे से सैकड़ों मील दूर बांस के जंगल एकाएक फूलों से भर जाते हैं। कैसे और क्यों, इसका पता वैज्ञानिकों को भी नहीं है। मिजोरम में इस घटना को Mautam कहते हैं, क्योंकि बांस पर फूल आने का मतलब है तबाही। हर अड़तालीस सालों में तबाही का ये दौर मिजोरम से गुजरता है। ब्रिटिश रिकॉर्ड्स के हिसाब से अठारह सौ बासठ और उन्नीस सौ ग्यारह में भी इस इलाके में भयंकर अकाल पड़ा था। उन्नीस सौ अट्ठावन में भी ऐसा ही हुआ था। अक्टूबर उनतीस साल उन्नीस सौ अट्ठावन की बात है। तब मिजोरम अलग राज्य न होकर असम के अंदर एक जिला हुआ करता था। उस रोज बांस में फूल खिलने लगे तो स्थानीय जिला परिषद ने असम राज्य सरकार से डेढ़ लाख रुपए की मदद मांगी, ये कहते हुए कि जल्द ही मिजोरम में भुखमरी आने वाली है। इस बात का कोई वैज्ञानिक आधार तो ना था, इसीलिए राज्य सरकार ने इस मांग को कबीलों का अंधविश्वास मानकर नजरअंदाज कर दिया।
लेकिन मीजो लोगों का डर सही साबित हुआ। बांस पर फूल आए और पीछे पीछे चूहों का आक्रमण। चूहों ने सारी फसल बर्बाद कर दी। भुखमरी की हालत होने लगी। असम सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं आई। आई तो एक नई स्कीम जिसके तहत एक चूहे को पकड़ने के 40 पैसे मिलते थे। लुशाई की पहाड़ियों में विद्रोह के बीज पनप चुके थे, जिन्हें हवा और पानी मिला असम सरकार की एक दूसरी घोषणा से। साल 1960 में असम सरकार ने असमिया भाषा को राजकीय भाषा घोषित कर दिया, जिसके बिना सरकारी नौकरी नहीं मिल सकती थी। अकाल में मदद के लिए मीजो लोगों ने एक स्थानीय फ्रंट बनाया था, जिसका नाम था Mizo national famine front. 1960 की घोषणा के बाद इस संगठन का नाम बदल कर कर दिया गया Mizo National Front यानी MNF. MNF के लीडर थे Laldenga. शुरुआत में MNF ने शांतिपूर्वक धरनों से अपनी बात रखी, लेकिन फिर 1964 में एक और घटना हुई और MNF हिंसा की ओर उतर आई। 1964 में असम रेजिमेंट ने अपनी सेकंड बटालियन को बर्खास्त कर दिया था। इस बटालियन में अधिकतर मीजोवासी थे, जिनकी नौकरी इस फैसले के कारण चली गई। ये फौज से निकलकर ये लोग वापस मिजोरम पहुंचे और MNF से जुड़ गए। इन्हीं लोगों ने Mizo national Army का गठन किया। बॉर्डर पर होने के चलते Mizo national Army को बांग्लादेश, जो तब पूर्वी पाकिस्तान हुआ करता था, वहां से हथियारों की सप्लाई हुई। पीठ पीछे चीन भी MNF का समर्थन कर रहा था। छिटपुट हिंसा की घटनाओं की शुरुआत यहीं से हो गई। सुरक्षा बलों ने वापसी कार्रवाई की तो मीजो विद्रोही भागकर बर्मा और पूर्वी पाकिस्तान में जा छिपे। साल उन्नीस में Laldenga की गिरफ्तारी हुई। उन पर राजद्रोह का मुकदमा चला, लेकिन कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया। साल 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध की शुरुआत हुई। मौका देखकर अक्टूबर 1965 में MNF ने प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के नाम एक मेमोरेंडम भेजा, जिसमें लिखा था, मीजो देश भारत के साथ लंबे स्थायी और शांतिपूर्ण संबंध रखेगा या दुश्मनी मोल लेगा, इसका निर्णय अब भारत के हाथ में है। जनवरी 1965 में ताशकंद में शास्त्री जी की मौत होती है और अगले ही महीने 28 फरवरी 1965 को MNF एक ऑपरेशन की शुरुआत कर देता है। इस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन जेरिको। रात दस बजकर तीस मिनट पर MNF के हजार से ज्यादा लोग बीएसएफ और असम राइफल्स के कैंप पर हमला बोल देते हैं। इसके बाद ये लोग टेलीफोन एक्सचेंज को निशाना बनाते हैं ताकि भारत के साथ सारे कनेक्शन टूट जाएं। ऑपरेशन जेरिको के तहत ही मीजो विद्रोहियों ने सरकारी दफ्तरों को अपने कब्जे में ले लिया था। अगले दिन यानी 1 मार्च 1966 को MNF एक 12 सूत्रीय घोषणा पत्र जारी करती है, जिसमें लिखा गया था कि भारत मीजो लोगों पर शासन करने के लिए अयोग्य है। इसके बाद असम राइफल्स के हेडक्वार्टर से तिरंगा उतारकर MNF का झंडा फहराया जाता है और आजाद मीजो देश की घोषणा हो जाती है। इस समय तक Indira Gandhi प्रधानमंत्री बन चुकी थी। उनके पिता जवाहरलाल नेहरू को भी पूर्वोत्तर के मामलों में कश्मकश का सामना करना पड़ा था। उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ बावन तक चले नागा संकट के दौरान नेहरू कभी आर्मी एक्शन से नहीं हिचकिचाए, लेकिन साथ ही उन्होंने कहा था कि ये लोग हमारे ही देशवासी हैं, इसीलिए इन्हें दबाकर जमीन हथिया लेना हमारा उद्देश्य नहीं। नेहरू दिल जीतने में भरोसा रखते थे, लेकिन इंदिरा का ऐसी भावनात्मक बातों से कोई सरोकार न था। एक मार्च 1966 में आजाद मिजो देश की घोषणा के अगले तीन दिनों तक शांति बनी रही, लेकिन इस बीच आर्मी को एक्शन का ऑर्डर मिल चुका था। तीन मार्च को सेना ने सिलचर से मिजो पहाड़ियों की तरफ मूव किया। आसमान से पर्चे गिराकर चेतावनी दी गई कि लोग विद्रोह में शामिल ना हों। पांच मार्च 1966 सुबह साढ़े ग्यारह बजे मिजोरम की राजधानी आइजॉल के आसमान में इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट मंडरा रहे थे। सेना को आइजॉल में घुसने में दिक्कत हो रही थी। वहां हेलीकॉप्टर से जवानों को उतारने की कोशिश भी हुई, लेकिन दूसरी तरफ से भारी गोलीबारी के चलते सेना आइजॉल में एंटर नहीं कर पा रही थी। इसी के चलते पांच मार्च को एयरफोर्स की मदद ली गई। कुछ घंटे चली गोलाबारी में पूरा आइजॉल तहस नहस हो गया। विद्रोहियों को तितर बितर करने के बाद सेना ने मिजोरम का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। तेरह मार्च तक चले ऑपरेशन में तेरह लोगों की जानें गई, लेकिन इस ऑपरेशन का असर उल्टा हुआ। सेना और एयरफोर्स के ऑपरेशन ने लोगों में गुस्सा भर दिया। इंदिरा सरकार ने सफाई दी कि प्लेन से बम नहीं बल्कि राशन और जरूरी सामान गिराया गया था। इस घटना के कुछ दिन बाद असम विधानसभा के दो सदस्यों ने घटनास्थल का दौरा किया, यानी स्थानीय लोगों ने उन्हें कुछ गोले दिखाए जो फूटे नहीं थे। अगले दिन असम विधानसभा में भाषण देते हुए ये लोग बोले, प्रधानमंत्री कह रही हैं कि राशन गिराया है, इन बमों को वापस दिल्ली भेजा जाना चाहिए ताकि पता चल सके कि इसे पकाते कैसे हैं। इस घटना ने असम में विद्रोह को और बढ़ाया। वर्तमान में मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरामथंगा बताते हैं कि इन्हीं हमलों के बाद उन्होंने MNF ज्वाइन करने की ठानी थी। रॉ के पूर्व चीफ बी रमन ने भी बताया कि बमबारी के चलते और ज्यादा लोगों ने इंसर्जेंसी का रुख किया था। एयर स्ट्राइक्स के बाद फौज ने तेजी से कार्रवाई करते हुए इलाके को अपने कंट्रोल में लिया और आसपास के बॉर्डर को सील कर दिया गया ताकि बर्मा या पूर्वी पाकिस्तान से कोई मदद ना आ सके। असम अशांत क्षेत्र अधिनियम 1955 के तहत इलाके को अशांत क्षेत्र घोषित कर पूरे इलाके में कर्फ्यू लगा दिया गया। साथ ही MNF पर भी बैन लगा दिया गया, जिसके बाद MNF विद्रोहियों को भागकर बर्मा और पूर्वी पाकिस्तान में शरण लेनी पड़ी। MNF के लीडर Laldenga भी पूर्वी पाकिस्तान में शरण लेने पहुंचे। साल 1971 युद्ध के बाद उन्हें यहां से भी भागना पड़ा और वो पहले पाकिस्तान और फिर वहां से लंदन पहुंच गए। Laldenga की वापसी इसके 15 साल बाद हुई। इस बीच विद्रोह को दबाने के लिए केंद्र सरकार ने एक और कदम उठाया। जनरल मानेकशॉ की अगुवाई में एक नया प्लान बनाया गया। मानेकशॉ समझ समझ रहे थे कि स्थानीय लोगों की मदद के बिना कोई विद्रोह नहीं चल सकता, इसीलिए नए प्लान के तहत सात सौ चौसठ में से 516 गांवों को खाली कराकर भारी सुरक्षा के बीच नई जगह पर बसाया गया। यहाँ इन लोगों को अलग-अलग ग्रुप्स में बांटा गया ताकि आपस में कोई साजिश ना पनप पाए।
इन लोगों को नए आईडी नंबर दिए गए, पुराने गांवों को नष्ट कर दिया गया, नई बसावट में भारी सुरक्षा घेरे के तहत लोगों को रखा जाता था और सुबह शाम उन्हें अपनी हाजिरी लगानी पड़ती थी। 1970 तक सेना ने विद्रोह पर पूरी तरह से काबू पा लिया। शांतिपूर्ण विरोध अब भी चलता रहा, लेकिन माहौल कमोबेश शांतिपूर्ण बना रहा। अगले डेढ़ दशक तक शांति बनी रही, लेकिन इस शांति में तूफान की आहट थी। Mizo national Army ने हथियार नहीं डाले थे। गुंजाइश बनी हुई थी कि कभी भी दोबारा विद्रोह खड़ा हो सकता है। साल 1980 के आसपास Laldenga जो लंदन में बस गए थे, उन्होंने भारत सरकार से वार्ता की कोशिशें शुरू की। उन्होंने यूरोप में मौजूद भारतीय इंटेलिजेंस से लोगों से बात कर वार्ता की पेशकश रखी। इंदिरा की दो शर्तें थी। पहली कि MNF हथियार डाल देगा और दूसरी शर्त ये कि जो भी समझौता होगा वो भारतीय संविधान के अनुरूप होगा। इस मामले में इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को Laldenga और Indira Gandhi की मुलाकात होनी थी, लेकिन दुर्भाग्य से उसी दिन इंदिरा के बॉडीगार्ड्स ने उन्हें गोली मार दी। इसके बाद Rajiv Gandhi सरकार ने मोर्चा संभाला संभाला होम सेक्रेटरी आर डी प्रधान ने। सितंबर उन्नीस सौ पचासी में बातचीत दोबारा पटरी पर आई। अगले महीने यानी अक्टूबर उन्नीस सौ पचासी में खबर आई कि साढ़े सात सौ MNF विद्रोहियों ने आत्मसमर्पण कर दिया। इसके बाद आज ही के दिन यानी 30 जून उन्नीस सौ छियासी को केंद्र सरकार और MNF के बीच ऐतिहासिक मिजो शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुए, जिसे राजीव सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से माना जाता है। उन्नीस सौ सतासी में मिजोरम को अलग राज्य का दर्जा मिला। उसी साल मिजोरम में पहली बार चुनाव हुए और Laldenga मिजोरम के पहले मुख्यमंत्री बने। इस विषय पर और भी जानकारी चाहते हैं तो आर डी प्रधान की किताब है वर्किंग विद Rajiv Gandhi, वो आप पढ़ सकते हैं। इस किताब में प्रधान ने एक बड़े रोचक किस्से का जिक्र किया है। हुआ यूं कि 30 जून जब मिजो शांति समझौते पर हस्ताक्षर हुए, उसी दिन प्रधान रिटायर होने वाले थे। 30 जून दोपहर ढाई बजे Laldenga और प्रधान की चाय पर मुलाकात हुई। तब समझौते पर हस्ताक्षर पर कोई फैसला नहीं हुआ था। प्रधान ने Laldenga से कहा, मिजो लोगों और उनकी जमीन से मुझे प्यार हो गया है, उम्मीद है किसी दिन मैं वहां आकर आपके परिवार से मिल पाऊंगा। प्रधान की इस बात पर Laldenga इतने भावुक हो गए कि उसी दिन हस्ताक्षर करने को राजी हो गए। प्रधान ने बताया कि अगले कुछ घंटों में वो रिटायर हो जाएंगे, इसीलिए आज ये संभव नहीं है। लेकिन Laldenga अपनी टीम के साथ प्रधानमंत्री आवास पहुंचे और Rajiv Gandhi के साथ समझौते की आखिरी कुछ शर्तों पर बात फाइनल कर ली। कैबिनेट से सहमति लेने तक रात के साढ़े आठ बज चुके थे। समझौता तैयार था, लेकिन उस पर हस्ताक्षर आर डी प्रधान को करने थे। लेकिन प्रधान ने ये कहते हुए इनकार कर दिया कि पांच बजे वो रिटायर हो चुके हैं। इसके बाद Rajiv Gandhi ने उन्हें रात बारह बजे तक का एक्सटेंशन दिया और तब जाकर Laldenga और प्रधान में समझौते पे हस्ताक्षर किए। इतिहास के ऐसे ही रोचक किस्से आप तक लाते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। ये एपिसोड आपके लिए लिखा था हमारे साथी कमल ने। अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।